कुछ दिन पहले एक महिला का सिरकटी लाश बहराईच के इलागे में मिलने के मामले की गुत्थी पुलिस ने सुलजा ली है। मृतिका का पती सवदी में नौकरी करता है जिससे वह ज्यादा वही रहता है अलोगध से हर्चा लिया करती थी जिससे उसके पतीी ने अपने भाय के साथ योच्णा बना कर अपनी ही पत्णी की हत्य जैसी घटना को जाम दे डाला जिसकी पूलिस ने खुलासा घटे हुए हप्त्या के ये कारण प्रकाश में लाए हैं एक सिर्क टीलास खाना रूपई लिया के अरवडवा गाओं के पास ठीट में मिली थी जिसमें काफी पतारसी के बाद से ब्रका की पहचान हसरीन उर्फ नसरीन कुतरी साथ निवासी इटकौरी के रूप में हुई इसकी साधी रियाज अली कुतरसाधिक अली इटकौरी खान अरिसिया जनपर भाईडाई के साथ हुई थी पत्पत्नी में विवा के बाद से काफी अंदन रहता था और पत्नी किसी भी तरह से इससे छुटकारा चाह रहा था लेकिन यह पती जो है लगातार इसको पैसे भेजता रहता था और इससे संपर्ण में भी था घटना वाले पत्नी को मोटीवेट किया कि वह ससुराल चली जाए उसकी बातों में आकर पत्नी ससुराल के लिए अकेले रवाना हुई थी साथ ने इसका खुणी जलने पर इसका देवर इसको जोईन किया और उसके बाद से जो गठना में सांगिल से ससूर और उसका ससुर का एक भंडर अधानन्य नाम का वो भी इसमें शामिल हुए इन लोगों ने घटना अस्तल पर ले जाकर एक शूरी से इसका गला काटा और जो सिर्थ था वहीं थालाब में प्यक्टिया था साथे लोगों ने पूश्टाज में अपने घटना प्यादाना इकबाल किया है जो मौके से जो आला कत्र था वो बरामत किया गया है साथी र्याद वादी के पिता साधी कली के खूं से दने हुए कपड़े ता मिक्ता के लठना के समय पहने हुए कुछ आगुषण भी इन लोगों से परामता ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल अजबी बंक्वेट्स एंटरप्राइब